सरकार भारतिये पोश्ट सेवा के अधिकारी प्रतीक जाज़डिया की पेरेंट कैडर में वापसी हुई है प्रतीन युक्ती अबधी पूरे होने से पहले ही भजलाल सरकार ने रिलिव कर दिया है 24 दिसमब 2019 पुरवास 23 दिसमबर 2024 सरक प्रतीन युक्ती अबधी लेकिन 5 साल की ये अवधी पूरी होने से पहले ही राजे सरकार ने रिलिव कर दिया प्रतीक को अपने पेरेंट कैडर में जोईन करने के निर्देशे दे दिया कॉंग्रेस सरकार में पोश्ट सिवा से प्रतीनियुक्ती पराधिसान सरकार में ले गए थे प्रतीकोर 19 माई 2023 को तदकालीन कॉंग्रेस सरकार में ही बना गाता आयरुवेद संहुत सचिव मेरे से योगी और डॉक्टर इतुराज जुड़ गया है इसके पीछे की बड़ी वज़े क्या है और इस परिवर्तन को आप कैसे देते हैं देखे ये एक तरह से हम मान सकते हैं बजनलाल सरकार ने साफ तोर पर मेंडेट दिया है कि जीरो टोलरेंस वो अपनाएंगे बश्टाचार के परकी इससे पूरू में अगर हम बात करें तो नीरच के पवन जो पूर आईएस हैं उनके खिलाब जो अब्योजन स्रिकर्टी दी गई है वो भी इसी सरकार में हाली में दी गई है अब यह प्रकरण है वो श्रम विवाग से जुड़ा हुआ है कि बड़े मन्सुगों के साथ गेलो सरकार ने पोश्टर सेवा से प्रतिनुक्ती पर प्रतिक घांजडिया को लाखे और श्रम विवाग में लगाया था आयुक्तपद पर लेकिन घूसकांड में उनकी लिप्टता पाए जाने पर और गिरफ्तार किये जाने पर उन्हें निलंबित किया था चब्वी जुन 2021 को उनको गिरफ्तार किया गया था चुक्कि वो पोश्टर सेवा से थे तो चेंजडिया इस तर पर मंजूरी लेनी पड़ती है निलंबि उसी में वाहिए जाते है और शएंक सthing के उचिभ के रूप में उनकी पोश्टिंग होती है पहले भूिन कर संग में looked forward in everyone और इसके बाद एक और आयुर्वेद सेंग सक्भश के तर पर हुई और अब सरकार ने ये साथ सोर पर ने ले लिया कि इनकी जो प्रतिन्युक्ती अवदी है वो और नहीं बढ़ाई जाए और पूरी जो प्रतिन्युक्ती अवदी पांच सार की दोजाथ 24 में दिसंबर में खातम हो रही है इससे पहले ही इने पैरेंट के डर में वापस बेश जाए और जानिए वो तमाम खबरें जो आपको रखती है सबसे पहले सबसे आगे फॉर्स्ट इंडिया निउस डिजिटल प्लाटपॉर्म पर भी फॉर्स्ट